तो आज को टॉपिक है वो तरह से है क्या आपके जीवन में किसके आने से आपकी जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा देखिए रीडिंग को शुरुआत करने से पहले मैं यह कहतीती हूँ कुछ इतना पॉजिटिव वाइबरेशन्स वाले इंसान हमारी जिंदेगी में आते हैं तो हमारे जिंदेगी में जो भी था उससे डबल ब्लेसिंग्स हमें मिल जाता है और अगर हम बाइचांस नेगेटिव इनर्जी को मैनिफेस्ट करते हैं या कुछ इस तरह से हम रहते हैं नेगेटिव स्टेट अफ माइंड पे तो कुछ ऐसे इंसान हमारे जिंदेगी में सकते हैं जो हमें पूरी तरह से तबाह करें आप हमेशा ही पॉजिटिव रहे पॉजिटिविटी के साथ रिटिंग को देखें चेक करें इंटेंशन उस इंसान का एंड डेफिनिटली गाइडेंस को फॉलो करें तो लेट सी लेस्ट फाइंड आउट हूँ इस एट परसन तो फॉजिटी इंसान का एंड शॉलेक शॉफल करते हैं कुछ दे तक एंडेफिनिटली इंटियू इंडेफिनिटली। कौन है जो आपकी जिंदगी में आ रहे है और आपकी जिंदगी को बदल दे रहे हैं we do have the nine of ariel ये है nine of pentacles की card okay so we do have the seven of michael okay we do have the five of gabriel king of ariel seven of raphael queen of raphael six of raphael two of raphael oh my god king of raphael queen of raphael guys strong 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 what a sign nine of gabriel okay bottom of the deck हमारे पास है epiphany 69 96 again it's a shadow number it's a reverse mirror number okay थोड़ा समय इस तरह से कर देती हो ताकि आपको दिखाए दे पूरी तरह से ओके यहां पर है कैंसर पाइशी स्कॉर्पियो कर ब्रिशिक और मीन राशी काफी है यहां पर सो टॉरस वागो केप्रिकॉन प्रिशप कान्या मकर राशी है एक्वरे जवनाय लीब्रा कुमे तो न तुलरा राशी है और की कैंसर पाइशी स्कॉर्पियो तो है सारे साइन्स ही आ चुके है बर वाटर साइन्स ही तूमच हो सकता है कि आपके फिफ्ट और सेवन्थ और नाइन्थ हाउज में कैंसर पाइशी स्कॉर्पियो हो यह आपकी हो सकते हैं कि आपके परसन काफी ज़दा एमोशनल होंगे ठीक है आप सेंसिटिब भी होंगे और सेंसिटिब टू क्रिटिसिसम होंगे क्योंकि देखो यह इंसान चाहे जो भी हो काफी ज़दा मासूम होंगे ठीक है और जब भी उनकी वफादारी के उपर कोई प्वेस्टन आएगा तो यह वो मेल हो या फीमेल हो यह इंसान जनरली क्या है लोगों को समझते हैं सब्सक्राइब एक जस्वा बात क्या किया जाता है रिच्वार्ण कैसे कर जाता है भजन कैसे होता है कितन कैसे किया जाता है so they know everything basically उनके घर में अगर लोग भी आते है इनको किस तरह से सेवा करना है सबसे ज़दा इनको आता है चाहे आप बोले कि अगर ये लोग चाहे जो भी परसन हो आपकी जिन्दगी में आए चाहे वो हमारे देश से भी ना हो दूसरे देश से भी हो लेकिन उनका क्वालिटी तो बदल नहीं जादा ना क्वालिटी तो वही रहेगा right so basically जो भी उनके घर में guest होंगे वो definitely उनका entertain करेंगे घर में बैटने के लिए देंगे पानी शर्वत जो भी होगा इनका जितना भी capacity है they will try to do that because यह ऐसा ना किसी को भूखा देख सकते हैं ना प्यासा देख सकते हैं even they also love animals a lot basically and they respect their family members they respect their home they love their home home-centric person हो सकते हैं basically जो मुझे यहां पर दिख रहा है कि अगर आप female के लिए देख रहे हैं तो बहुत अच्छा अगर आप male के लिए देख रहे हैं तो यह इनसान भी काफी जादा diplomatic के साथ-साथ ऐसा नहीं है that person is cunning or very manipulative कुछ ऐसा मुझे नहीं दिख रहा है बड़ ऐसे इनसान दिख रहा है मुझे यह इनसान के उपर आप बिलकुल भरोसा कर सकते हैं you can trust as well as यह इनसान बहुत अच्छे से जबाब देते हैं लोगों को ठीक है एकदम cool mind पे not high temper नहीं शो करते हैं especially to their clients ठीक है especially to their family members अभी किसी ने पंगा ले लिया तो तो वहाँ पे उनका temper किसी का भी होता है बड़ इनका generally होता ही नहीं है उतना ज़दा they can handle also they are diplomatic but they are not shrewd और shrewd नहीं है cunning नहीं है ठीक है और मुझे यहाँ पे दिख रहा है चाहे आपके person male हो या female हो they will always be creative and psychic ठीक है हमेशा ही कुछ ना कुछ ऐसा काम करेंगे चाहे वो कोई painting हो उनका job maybe उनका job हो सदे singing हो dance हो drama हो arts हो anything philosophy हो कोई भी field पे इनका जो superior presence आप feel करेंगे कि yes this person is superior than me यह आपको लगेगा कि यह मेरे से बहुत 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 बहुतरीन से बहुतरीन इंसान है ऐसा आपको यही relationship में मिलेगा they are your soulmates no doubt यही मुझे बहुत अच्छा लगता है कि हर एक car से ही कुछ न कुछ ऐसा आई जाएगा जिससे प्रमानित हो जाता है हर बार की reading में कि जबी में मैं करती हूँ who is coming in your life they are none other than your soulmate I do find कि शायद आपने give up नहीं किया था शायद आपने प्यार के उपर भरोसा रखा था मैं नहीं बोलो कि यह आपके एक सो सकते हैं बड़ ऐसा आपने कभी भी अपने अंदर जो एक faith रखा था hope रखा था वो rosy picture रखा था आपने कि मेरा प्यार जो है वो उनको समझ में आएगा वो उनका भी असलियत मुझे समझ में आएगा कोई गिले शिक्वे नहीं होंगे कोई cloud नहीं आएगा बीचो बीच में कोई बादल नहीं आएंगे ठीके ताकि आप लोग एक दूसरे को समझ पाए so you will understand each other deeply as well as you will give respect ठीके एक हाथ से प्यार नहीं होता है ठीके दो हाथ को मिलाना पड़ता है तो ही वो प्यार होगा वाना जब शादी का समय होता है तो दुनों तरफ से agreement होगा ठीके आप उनको accept करते है आप उनको accept करते है वाना एक ही का acceptance भी हो जाता देखे नियम के हिसाब से भी देखे रीती रिवास के हिसाब से देखे तो खांदान में हरे खांदान में ऐसा होगा कि हाथ के उपर हाथ परमपरा के हिसाब से रखा जाता है क्यों? Because there is a union of two hands हस्त मतलब मेल, मतलब बंधन मतलब हार्मनी जो हमेशा हर जनम में इनका साथ होना ही है बाकी धर्म में जो भी होता है you know that there is an exchange of commitment do you accept this person as your wife do you accept him or her as your husband or wife इससा फिर कुबूल है ऐसा बोला जाता है फिर गटबंदन होता है फिर माला पहना जाता है so why this is two side because this is two side one side love and affair does not exist वो exist ही नहीं करता फिर तो वो जो लेविर ठीके so मुझे यहाँ पर दिख रहा है यह इनसान आपको आपके जिंदगी से ठीके जब कोई और आपके जिंदगी में था मुझे ऐसा दिख रहा है वो इनसान की गलत mentality था आपके लिए वो इनसान आपको commitment नहीं देना चाहता था यह नहीं देना चाहती थी उन्होंने जैसे आपकी जीवन का जो भी success का दर्वाजा है उन्हीं के वज़े से आपका बंध हो चुका था ठीके और आपकी हार चक्रम में problems आना और शुरू हो गया और वो block होता गया ठीके दूसरा चीज जो मुझे यहां पर दिख रहा है कि वो जो इनसान थे जो नहीं भी आपके साथ इस तरह का fraud या जो भी किया है कहिरेंगा यह पर जान बूझ के intentionally not unintentionally intentionally उन्होंने आपके साथ कुछ dispute किया chaos किया relationship में जगड़ा मोर लिया जान बूझ के arguments किये ताकि वो आपको अपने जिंदगी से धीरे धीरे करके हटा पाए slow poisoning is one thing you know and direct poison देताना किसी को अलग बात है जब direct poison देते है तो सीधा मृत्यू हो जाती है और जब slow poisoning हो देते है तो देरे देरे मृत्यू होती है उसी तरह से हमारे soul को हम तो यहां पर मर नहीं रहे है पर हमारी आत्मा को यहां पर मिटाया जा रहा है हमारी आत्मा जो है वो effect होता है सबसे ज़ादा फिर हम उसके जो और भी कमजोर होते जाता है आपको कमजोर बनाने की जो सबसे ज़्यादा इंसान की प्रयास रहा है वह बहुत जदा शर्मन दिगी है वहां पर ठीके वह एकदम घिनानी हरकत दुनों ने आपके साथ किया बाकी लोगों के लिए रिलेशन्शिप में पैटर्न इस तरह से रहे हैं कि छोटा नोग जोग के वज़े से वह रिलेशन्शिप टिका नहीं या चला नहीं या आप दोनों में फ्रीडम का प्रॉब्लम था आजादी का शायद आप उनको कॉल करते थे उनको पसंद नहीं था वह को कॉल करते थे एक यह तो किसी और के साथ चकर चला रहे है और मेरे को जब टाइम मिलता है तब ही ऐसा करते हैं और जब आपका जब समय होता था ठीक हूं को कॉल करने का तब कॉल रिसीव नहीं करते थे कुछ इस सबसे हुआ जैसा जैसा आपने क्वालिटीज और इस तरह से होने चाहिए तो आप जिस तरह से फैंटेसाइज कर रहे हैं आप जिस तरह से एक दुनिया में ऐसा है कि मेरी जिंदेगी में सातो रंग इंद्रधनुश के जैसे सात रंग है वैसे ही होने चाहिए So I do find this person is really it's not like that कि यह जो भी सोचते हैं यह हकिकत में उसको कनवर्थ नहीं करते हैं ऐसा नहीं है जो भी उन्होंने सोचा अपने जिंदेगी में वैसा ही उन्होंने करके दिखाया और ये जानते हैं उनको क्यार चाहिए जिंदेगी में और क्यार नहीं चाहिए ठीक है अगर उनको इंद्रधनुष का सातो रंग चाहिए तो वो क्या करेंगे उसातो रंग को प्राप्ट करने के लिए उनको जो भी करना होगा वो करेंगे अगर इनको लगता है नहीं इंद्रधनुश में सिर्फ मुझे एक ही रंग पसंद आता है तो वो एक ही रंग को ही select करेंगे और उसके लिए ही वो काम करेंगे So this person has multiple jobs, multiple options in their life basically और हो साथ है कि वो job भी करते है, business भी करते है side by side So they are wealthy, they are rich, कुछ लोग के लिए अच्छा मैंने आपको बताना भूल गई numbers 7 is very important, 77777 आप देख सकते है 6 आप देख सकते है, 69, 96, the month of June, July, September Okay, can be January is also very important ठीके उनके date of birth हो सकता है, 9th, life path number हो सकता है, 9th, 7 या हो सकता है कि maybe it is 5 9th, 9th, 27th, 18th, is very important किसी का age हो सकता है, 36 Okay, basically, जो मुझे यह भी दिख रहा है कि हो सकता है कि आप लोग एक दूसरे से जो फर्क है, वो 9 महीना का है या 9 साल का है, 9 साल का तो मुझे नहीं दिख रहा है, हो भी सकता है It is, या 9 महीना का है उस तरह से Maybe you have been dating a person since 9 months, it's also like that So basically, कुछ लोग आप इनको जानते है, they are, you can say that They are in your memory lane, ठीके, जो यादकर पल है, आपने उनके साथ बिताया होगा और बिताओगे भी तब लगेगा कि जैसे बच्पन का कुछ चीजे था, जो हील नहीं हो रहा था, इनका मिलने से आपका भी हीलिंग होगा और उनका भी कुछ चाइड़ अगर इशूस थे, ठीके, वो भी हील होगे So I do find कि दोनों का जो यूनियन है, वो बहुत ही बरिया रहेगा दोनों एक दूस्टे के बारे में हर एक चीज जान पाऊगे ये इंसान काफी ग्यानी बेक्ती हो सकते है, and I do find like that कि ये ऐसे विखती है, maybe they create videos, they create podcasts, they work a lot for the environment, वातावरिन के लिए बहुत कुछ काम करते हैं हमेशा कोई situation, कोई dramatic situation हो, उसके लिए भी अपने आपको prepare रखते हैं जैसे for example, अगर उनको कोई विरोध कर रहा है, कोई विपरिद पक्ष जो है, विरोधी पक्ष जो है, उनके favor में तो of course नहीं होगा, वो अगर विरोध कर रहा है, तो उनको भी पल्टा जवाब देना आता है, ठीके? So I do find that after this 13 number, there is again a 13 and this emperor, so I do find a change in total personality, आपकी भी वेक्तित वो इस इंसान के आने से बिलकुल बदल जाएगा and आप शुक्र मनाईएं कि भगवान से के पास, कि आपको यह जो relationship है, this is just like a blessing for you, I do find कि यह over ambitious है, यह सिर्फ ambitious इंसान नहीं है, इनकी जो अर्मान है, इनकी जो आप अगर देखेंगे, उनकी life story, so whatever they had achieved, they were not satisfied, उनको और चाहिए, और चाहिए, तो इसके वज़े से इनकी काफ financial losses भी हुआ है, वो सता किसी जगा पर उन्होंने investment कर दिया और उसका result जो है, वो बहुत खराब निकला, but यह कभी भी ना रुके है, I do find यह काफी shocking हो सकते है, opposite people can get attracted to this person, they can be like that and जबी भी लोगों को project मिलता है, इनको सबसे बहतरीन से बहतरीन project मिलता है, जो पैसा in return बहुत अच्छा से करें, ठीक है, और कोई apps भी develop कर सकते हैं, जिस app का use करके लोग बहुत ज़्यादा फायदे में रहते हैं, उस तरह से हो सकता है, कि उनका income हो सकता है, car rental, hiring agencies, consultancies, financial consultants, can be the credit management, credit card, इस तरह का कोई departments, can be the money transfer zone, उसमें भी हो सकते हैं, कुछ लोग के लिए यह काम करते हैं, मैं भी overseas, can be working in the mechanical department, उस तरह से हो सकता है, machines related, वो भी हो सकता है, कुछ लोग के लिए doctor है, banker है, okay, and I do find कि इनको भी बहुत कुछ रुकावटे आई थी, but इन्होंने hard नहीं माना, और एक, जैसे हो दाना the full card, बहुत ही seriously, नहीं लेते उठना ज़्यादा, बट हलके में लेते हैं, और फिर जैसे बोला जाता है, ना की छोटा packet और बहुत बड़ा धमा का, उस तरह का इंसान है, and I do find कि वो कभी भी रुके वे नहीं रहेंगे, क्योंकि, वो हमेशा, you can see the person is very dynamic, हमेशा चलना, फिरना, घूमना इस तरह से, opportunities देख लेना, ठीके, चे के साथ कितना relate करता है, और उसका false side क्या है, सब कुछ देखेंगे, reality क्या है, अगर उनको कोई अभी बताए, अगर mature stage पर बताए कि देखें, आप यहाँ बेंवें इन्वेस करेंगे, तो आपको बहुत जदा अधिक सथिक मुनाफ़ा मिलेगा, तो वो देखेंगे, वो verify कर रहेंगे, they will not trust anyone, यहाँ से हम देख लेते हैं, तो हमें और भी ideas मिलेगा, so who is this person, कौन है जो आपकी जिंदगी में आने वाले है, जिसके वज़े से आप खुदी देख रहे हैं, आपकी जिंदगी, एक लिउटन ले रही है, okay, so who is this person, कुछ लोग के लिए इनका नक्षत्र हो सकता है, maybe, it's anuradha nakshatra is very important, anuradha hooga, कुछ लोग के लिए हो सकता है, कि श्रबना nakshatra is important, कुछ लोग के लिए ऐसा हो सकता है, कि, yes, this person can be pushya nakshatra, punarvashu nakshatra, can be aslesha nakshatra, कुछ लोग के लिए, they can be like, you know, yes, shatavisha nakshatra और dhanishtha nakshatra, can be very important, so who is this person, कौन है यह इनसान, adjacent possibility is 24, patience, हर, okay जैसे होता है, हर घरी बदल रही है, दूप जिन्दगी, ठीक है, तो उसी तरह से यह इनसान जानते हैं, कि वक्त के साथ साथ technologies भी बदल जाएंगे, काम करने का तरीका बदल जाएगा, तो यह कभी भी हर बड़ी नहीं करते हैं, मैं यहीं बोल रहे थी, this person is a slow decision maker, ठीक है, यह हर बड़ी में कोई decision नहीं लेंगे, इस इनसान का एक negative चीज़े है, कि इनसान अपने blessings को count नहीं करते, यह आप हो जाता है कि आपके पास आशिवात तो है, लेकिन अगर आप count नहीं करते, तो आपको भी ना blockages मिलता है, so count your blessings, always, आपके पास हमेशा ही options रहेंगे, so I do feel like that, कि यह इनसान के पास भी बहुत सरे options होंगे, but the best option, okay, to live a life, will be with you, यह इनसान जैसे मैं आपको कहा, the thinking man, they always verify, एक crystal है, crystal को भी verify कर रहे है, वो क्या है, कितना इसका value है, क्या क्या हो सकता है, so everything, everything goes in their mind, it is like, you know what, like, like the king of swords, तीके, जो हमेशा ही in-depth analysis करते है, can be in the field of mathematics, या statistics हो सकता है, तीके, वो उस तरह से मझे दिख रहा है, scientific discovery होता है, वहाँ पे भी हो सकता है, इनके लिए एक दर्वासा बंद होता है, तो हजारों दर्वासे खुल जाते है, क्योंकि ये बहुत अच्छे से manifest भी कर पाते है, इनकी कप्रे से मुझे यहाँ पे ये दिखाए दे रहा है, they are very fashionable, very trendy, ठीक है, जो latest designs आएंगे market में, ये उनको लेने की कोशिश करेंगे, जो latest चीजें आएंगे market में, उनके लिए बहुत ज़्यादा curiosity नका होगा, shopping बहुत ज़्यादा करते हैं, कुछ लोग के लिए मुझे दिख रहा है, you still need to wait for this person, there is still a divine timing, कुछ लोग आप जब इस reading को देख रहे होंगे, maybe the time will be either 4 o'clock, या हो सकता है उस दौरान, maybe between 10 to 12, 10 से 12 बज़े के बीच हो सकता है reading को देखो, चाहे वो रात के समय हो, या सुबह हो, and yes, उनके चार्ट में काफी sun जो है, सुरज देवता जो है, बहुत strong position में है, और राइट, यह हमेशा golden चीज़ों को miss नहीं करते हैं, so they always take the chance, now basically हम यहाँ से देख लेते हैं, उनके निश्यास क्या होंगे, so a, u, okay, अर्जु नाम हो सकता है किसी का, आशुदोश नाम हो सकता है, आशीश नाम हो सकता है, बिरेन नाम हो सकता है, विजय नाम हो सकता है, वशिष्ट किसी की सरनेम हो सकती है, okay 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 Priyanka is there okay and PIA is there okay um yes they can unka naam ho sata Arav ho sata hai okay Aru is there okay maybe a chum hmm hmm second year ke student aap rahe honge jab aap in se mille honge maybe second year seventy number the star this is your soulmate no doubt okay so this person can be staying outside just a man aapko kaha okay I don't find you can see it okay aryan ho sata hai naam okay samikshah ho sata hai kisi ka naam sarita ho sata hai shital ho sata hai sejal ho sata hai sujal ho sata hai yes yeh baarish ka mausan okay they love rain dance ya they love water ki aaspas in kye ghar ke aaspas koi leg, talao ya ho sata hai ki sea beach ho so they love water basically showers lena inko bhot pasand hai is tarah se bhi mujhe dikhai dhe raha hai okay okay and they can be an rj also they can be hmmm okey mp yes they can be under any type of politician they may be aiming for that member of parliament may be because they can be a journalist media broadcasting parliament mein ya politician ho sata hai joh ana chaatai us unka target vahi hai ya politician khandan se hai may be their father their mom is mp is like that mp se madhra pradesh bhi toh hota hai okay okay and okay rj is tan is also there okay all right hmm nupur ho sata hai kisi khan naam okay so basically ye aapke nishas or unke nishas ho sata hai dekhle naap log cities bhi ho sata hai so i do find this is enough for today i hope you like it and if you like please do share and subscribe and do comment in the comment section till then take care of yourself and keep watching divinity tarot's expert truth always exposes darkness and will expose darkness thank you guys and love you a lot and take care of yourself